इसके अलावा रही बात बुक लिस्ट की prelims के से रिलेटेड, तो मैं कहूंगा कि जो हमारे पुराने टॉपर्स ने सजेस्ट किया था, मैंने भी मोर और लेस वही सेम बुक लिस्ट की थी, जैसे कि हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम हो गया, old N C E R Ts for medieval, ancient and art and culture. इसके अलावा जैसे शंकर I A S suggest की जाती है एनवायरनमेंट के लिए, तो वो मैंने किया ही था। साथ में मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी ढंग से एनालाइज किया था कि किस तरह के टॉपिक्स पे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, उन टॉपिक्स को मैंने अलग से गूगल से भी रेफर कर लिया था। इसके अलावा जैसे पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत सबको प्रेफर करते हैं, तो वो मैंने भी किया था। उसके अलावा मैंने बेयर एक्ट पे बहुत फोकस किया था, क्योंकि अब जो देखा जा रहा है कि जो एग्जैक्ट वर्ड्स हैं या उन वर्ड्स की जो डेफिनेशंस हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जा रही हैं कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड, तो मैंने बेयर एक्ट भी रेफर किया था और जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं जैसे लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, उनसे थोड़े थोड़े मैंने गूगल करके भी आर्टिकल्स पढ़ लिए थे। और इसके अलावा इकोनॉमिक्स में मेन मेरा फोकस था कि कैसे हम अपने कंसेप्ट को बिल्डअप करें, चाहे वो किसी भी बुक से हो। मोटी बुक्स मैं अवॉइड करता था, किसी ना किसी कोचिंग के नोट से या आ, किसी गूगल के सोर्स से, इस तरह से मैं अपने टॉपिक वाइज प्रिपेयर करने का प्रयास करता था इकोनॉमी को। और बाकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी में तो मैंने बहुत ज़्यादा फोकस नहीं कर पाया था। मेरा मेन फोकस रहता था कि जो बायोलॉजी से रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं, क्योंकि फिजिक्स पे मेरे को थोड़ा कॉन्फिडेंस था, तो मैं बायोलॉजी से रिलेटेड सब्जेक्ट जो थे उनको गूगल से या फिर P T three sixty five जो आती है विजन की, उससे कर लेता था, या फिर जो आपके पुराने साल के पेपर्स हैं उनको देख करके उन टॉपिक्स पे ही मैं गूगल करके या फिर किसी पुराने टॉपर्स के नोट्स पड़े होते थे तो उनसे मैं रेफर कर लेता था। तो मोर और लेस ये मेरी ब्रॉड बुक लिस्ट रही थी, apart from what the toppers generally have suggested so far.
For watching my video and don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon.